रिलीजन एक्सटिंक्ट हो जाते हैं, दुनिया 1400 साल मुसलमानों के 1400 साल आने से पहले, देखें जी कितनी पहले बात कर रहे थे अल्लाह ताला के हाथ में, 1400 साल पहले इस्लाम आया, चलो मान लिया बाबा आदम से इस्लाम शुरू हुआ, 2 लाख साल पहले हो गया। 2 लाख साल से पहले 4 अरब साल तक दुनिया चल रही थी, उससे पहले 9 अरब साल पहले तक कायनात भी चल रही थी। तो ना इस्लाम के आने से कोई फर्क पड़ गया, ना इस्लाम के जाने से कोई फर्क पड़ जाएगा। यहाँ पे जो चरिंदे परिंदे हैं अभी भी रहते हैं, वो बनाए। कुरान कहता है हमने आपके लिए बनाए जानदार मवेशी वगैरह दुनिया पे छोड़ दिए तुम्हारे लिए। अल्लाह मियाँ सिक्सटी कुछ तीन चार अरब साल तक वेट करते रहे। यानी ये ऐसे हैं literally even on cosmic scale. हमने दस्तरखान लगाया, मैंने अभी आना है, मेहमान ने आना है, एक साल पहले यहाँ पर ना किन्नू, आलू बुखारे और खट्टे लड्डू, बिरयानियां रख के बैठ जावा, अभी आएंगे वो, वो आ रहे हैं जी अगले साल आ रहे हैं। ये इतने वो बुस के मर भी गए, जैसे डायनासोर मर मरा भी गए 65 मिलियन ईयर्स पहले, 100 मिलियन साल तक वो चीड़ फाड़ करते रहे। अल्लाह मियां ने डायनासोर किसके लिए फिर बनाए थे अगर ये चरिंदे परिंदे हमने आपके लिए बनाए? यही मैं बात करता हूँ कि जब आप इसको कॉस्मिक स्केल पे देखते हैं ना, अपने मजहब को, कुरान को पढ़ते हो, फिर साइंस की, और आप बच्चे मॉडर्न लग मुझे, यानी आजकल के बच्चे लग रहे हो, जब आप, और आप ये आपने डिस्कवरी अंग्रेजी भी आपको आ जाएगी समझ, आप तो ये डिस्कवरी एनिमल प्लानेट वगैरह देखें और देखें आज से कायनात कितनी बड़ी है, कायनात का स्कोप कितना बड़ा है, जमीन पे जिंदगी का स्कोप कितना बड़ा है। और सवाल पूछें कि अल्लाह मैं कह रहे हैं कि हमने फिर 4 दिनों में जिंदगी बना दी, फिर उसके ऊपर मवेशी छोड़ दिए और फिर इंसानों को ले आया, फिर फजर की अज़ान कर। <laughs> तो ये जब आप स्कोप देखेंगे फिर आपको पता चलेगा कि ये मेरे भाई ये कार्ल सेगन का बड़ा प्यारा कौल है कि जब हम देखते हैं कायनात की खूबसूरती को तो फिर हम लगता है कि दुनिया तो बड़ी बहुत वसी है, कायनात बहुत वसी और अरीज है, लेकिन हमारे मजहबी लोग कहते हैं नहीं नहीं नहीं, मेरी मेरी दुनिया बड़ी छोटी है, यानी 4 दिनों में बनी, 6 दिनों में बनी, मेरी मे, मेरे जो नबियों ने बताया हमारों ने वो बड़ी सिंपल है, कायनात बड़ी छोटी है। तो ऐसे नहीं है, आप इसको दोनों चीजों को रिकंसाइल करना बहुत मुश्किल।
इसमें वो आ, आप क्या समझते हैं कि जिसमें सूफीज़्म में इस्लाम के अंदर है कि बाबे जो हैं यानी कि बुजुर्ग, वो इस काबिल थे कि वो एक जगह से दूसरी जगह जा सकें या उड़ सकें, ठीक है, इस तरह की बातें मिलती हैं बहुत सारी जो इंजीनियर साहब उनके हवाले से कहते हैं, ठीक है। तो आपको क्या लगता है कि ये पॉसिबल है? क्योंकि क्वांटम लेवल पर क्वांटम फिजिक्स जितनी आज तरक्की कर गई है, तो क्या लगता है आपको जिस तरह भी जेट सूट आ गया ना, अगर ये आ सकते हैं जिससे हम उड़ भी सकते हैं, तो क्या पता हायर लेवल में जाके साइंस तरक्की कर गई तो इस तरह की चीज़ें हो जाएं।
ठीक है क्या
साइंस ऐसे करेगी ना, तो बस साइंस ऐसे करेगी ना, तो हमें कोई बाबा बताया ना, जो बाबा हमें ब्लूप्रिंट बताए जेट जेट प्रोपल्शन स्कूल के वो जो सूट है बड़े मज़े के। जी कोई बाबा बताए ना, ये तो कुछ ना को मैं मैं भी आपको बताऊँ, मैं पलकें झपकूँगा तो मैं इधर से प्लूटो पहुँच जाऊँगा। हाँ, मैंने शुदनी मार दी है। वो कल को वाकई टेलीपोर्टेशन आ जाए, तो आप कहेंगे हारिस को टेलीपोर्टेशन का इल्म था। हम्म, हो सकता है हारिस ने टेलीपोर्टेशन की हो। कोई चीज़ जो वक़्त से पहले नहीं हुई, जो वक़्त में बाद में होनी है, वो वक़्त से पहले नहीं हुई कोई चीज़। तो इसलिए अनलेस के टाइम ट्रैवल पॉसिबल हो जाए, फिर उसमें और प्रॉब्लम्स क्रिएट
सो
इसमें मैं
हो जाएगी।
what about
आपको एक राज बता दूँ कॉलर आपको मैं राज बता दूँ ये हारिस भाई एक जुमला जो है ना ये बोलते हैं इंग्लैंड में और एक जुमला ये बोलते हैं कदीम मिस्र में। ये इस वक्त टेलीपोर्ट कर रहे हैं कर लें अब साबित।
हाँ। हाँ, कैसे करेंगे?
ये तो मतलब वो कैसे करेंगे?
ये तो वो बात आप और और आप ये उसका जवाब आपके पास यही होगा अगर आपने अपनी ज़िद पे रखे ना, आपने कहना क्या पता साइंस ने कोई किसी ज़माने में कोई तरक्की कर ली हो, जैसे वो पहले भाई आया था, क्या पता उस बीवी ने कोई गलत हरकत की होगी। ये क्या पता पे अपना मफ़रूज़ा छोड़ के अगर आपने इसकी बुनियाद के ऊपर क्या पता के ऊपर अपने मज़हब की बुनियाद खड़ी करनी है, तो फिर पूरा मज़हब खड़ा ही क्या पता के ऊपर है। वो कई लोग कहते हैं क्या पता अल्लाह मियाँ हो, क्या पता के ऊपर ज़िंदगियाँ नहीं गुज़रती।
इस पे तो इंजीनियर साहब ने खुद ही बड़ी ज़बरदस्त किस्म की फकी दी हुई है कि ये इंजीनियर साहब इनको मैकेनिकल इंजीनियर की सेकंड ऑर्डर डिफरेंशियल इक्वेशन लिख के देंगे, इन्होंने सिर्फ़ पढ़ के सुनानी है।
हाँ।
ये बाबे मतलब समझाना नहीं, सिर्फ़ पढ़ के बता देना है वो फ़ॉर्मूला।
हाँ।
ना
हाँ।
okay okay ठीक है।
ना।
हाँ, चलें बहुत
सो, फिर व्हाट्स अबाउट तख्ते बल्कीस तख्ते बल्कीस के बारे में
तख्ते बल्कि
वो
क्या है?
कहानियाँ है ना यार।
हाँ, तो वो भी कहानियाँ कहानियाँ।
कहानियाँ हैं।
हाँ नहीं है।
अब इंजीनियर साहब इंजीनियर साहब नहीं कहते कहानियाँ हैं ये सारी, तो अब ये भी कहानियाँ।
लेकिन इंजीनियर हाँ, इंजीनियर साहब लेकिन इस पे इस पे नहीं आएँगे वो।
इंजीनियर साहब
उनको समझ नहीं ना आया सूफीज्म नहीं ना समझ आया उनको। इंजीनियर साहब को नहीं ना आया समझ।
नहीं सूफ़ी नहीं सूफ़ीज़्म नहीं नहीं तो आ, आ, आपके आपको कैसे समझ आया? आप हमें कह रहे हैं कि कल को क्या पता साइंस डिस्कवर कर ले क्वांटम लेवल पे, तो आपके बाबों को पता था क्वांटम लेवल? बताएँ ज़रा अपने बाबे को बताएँ ज़रा।
यस
अच्छा कौन-सा बाबा है बताएँ ज़रा, किस बाबे ने क्वांटम मैकेनिक्स
क्वांटम वो तो आप कह रहे हैं ना आज कह रहे हैं ना क्वांटम लेवल। हमें तो सारी चीजें एट the end क़यामत तक की जो है जी जी।
चलो जो भी है बताएँ। एटम का स्ट्रक्चर बताया हो। एटम का स्ट्रक्चर बताया हो, कोई कोई बात डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट के बारे में अ, वेव फंक्शन बताया हो।
टेलीपोर्टेशन का है टाइम ट्रैवल का है पोर्टल्स का है।
नहीं कॉलर एक बात मुझे नहीं समझ आई मुझे एक बात का जवाब दें कि अगर इतना हाई इल्म था तो आगे नस्लों तक वो तो इल्म ज्यादा बढ़ना चाहिए था ऐसा क्यों है कि उस वक्त बाबे गायब हो जाते थे एक जगह से दूसरी जगह अब बाबे वहीं बैठे रहते हैं सारा दिन क्या चक्कर है?
हमारे ना
ये, ये जो साइंस आज आ, बहुत तरक्की की इसके पीछे वजह चेक कर लें मुस्लिम साइंटिस्ट थे।
बाबा थे?
नहीं तरक्की की अब अब क्यों नहीं कोई बाबा गायब होता इधर से उधर जब वहीं बैठे रहते हैं सारा दिन?
नहीं, नहीं, सूफ़ी वाले बाबा नहीं, एक सेकंड मुझे बताएँ, आप कह रहे हैं कि ये जितने साइंस ने तरक्की की है इसके पीछे मुस्लिम साइंटिस्ट थे। तो मैं आपको कहूँ जितनी तरक्की मुस्लिम साइंटिस्टों ने की उसके पीछे ग्रीक्स थे।
ग्रीक्स में वहाँ से भी उन्होंने लिया जा सकता है और कुरान पाक से भी यानी कि नॉलेज है ना उन्होंने
नहीं, कुरान पाक से बताया ना कौन सी किस बताए किसने कौन सी कुरान कुरान की आयत से किसने कोई साइंटिफिक डिस्कवरी की आज तक? अपने आप गोल्डन पीरियड से भी इस्लाम मुसलमान ले आए। किसी एक साइंस का बता दें जिसने कुरान की आयत पढ़ी हो उसकी इंटरप्रिटेशन से अपनी साइंस की इक्वेशन दी हो या कोई नजरिया दिया हो। बता कोई एक बताएं।
ये लॉ ऑफ ग्रेविटेशन जो न्यूटन ने गालिबन दिया है, ठीक है।
अच्छा।
इस इससे पहले केपलर का जो लॉ है वो उसने मुस्लिम साइंटिस्ट से मुतासर होकर उसमें उसने जो है बाद में
नहीं, मुस्लिम साइंटिस्ट से मुतासिर होकर मुझे बताएं मुस्लिम साइंटिस्ट ने कौन सी आयत पढ़ के कहा कि ओ हो हो
नहीं, केपलर का लॉ तो 20वीं सेंचुरी का है।
केपलर तो ब, आ,
हाँ, अभी तो अभी पिछली पिछली सदी का केपलर लॉ, केपलर तो खुद भी इतना वो रिसेंट है, न्यूटन 300-400 साल हो गए उसको। तो आप I think आपके थोड़ा सा फैक्ट्स भी ऊपर नीचे हैं।
मुझे मुझे बताएं आप ये सूफियों बाबों को छोड़ना बताएं, मुझे ये बताएं, मैंने जैसे भी आपको बताया ना, मैं भी यहाँ से पलक झपक के ना कदीम मिस्र में पहुंच जाता हूँ और वहां से होके भी आ जाता हूँ, आपने देखा ही नहीं। आप अगर आपने मेरे पे अंधा ईमान लाना तो आप कहेंगे हाँ कुछ हो सकता, कुछ साइंस होगी ऐसी जो हारिस के पास फ्यूचर से फ्यूचर हारिस ने आके इस हारिस को दे दी होगी जिसकी मुझे समझ नहीं है। या फिर मोस्ट लाइकली सिचुएशन ये है कि हारिस ने गप छोड़ दिया, सो और वो गप ही है वो। तो उसी तरह आपके बाबा जी को ये मानना हमारे लिए कबूल नहीं कि उन्हें टेलीपोर्टेशन का पता था, उनको जी डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट और श्रोडिंजर्स कैट का पता था, उनको जी वेव फंक्शन का पता था, ऑब्जर्वर्स इफेक्ट का पता था। ये मानना नहीं हमारे लिए कबूल, ये मानना ज्यादा कबूल है। उन्होंने ਛੱਡੀ है गप। और ਬਾਬਾ ਆਇਆ ਉੱਥੋਂ ਦੀ, ਕਿੱਥੋਂ ਦੀ? ਬਗਦਾਦ ਤੋਂ ਆਇਆ ਬਾਬਾ। औरत ने उन्हें औरत को ने धक्का दिया, औरत को उसने, वो औरत नीचे गिर रही है, उसने सदा दी, ओ बाबा तेरे वास्ते जान कुर्बान कर ਛੱਡੀ आ। बाबे ने उधर से आया, पकड़ के आगे <laughs> औरत को जमीन से ना दो इंच पहले पकड़ लिया। <laughs> बाबा जी ਸਦਕੇ ਜਾਊਂ ऋतिक रोशन तेरे। तो बाबा जी ने रोक के कहा कि क्या कहा जी बाबा जी ने, बाबा जी ने उसने कहा बाबा जी आप कहाँ? उसने कहा बिल्किस बेगम मैं आपने आवाज दी मैं वहां से आ गया <laughs> बगदाद से। तो ये इधर इंडिया में चक्कर चल रहा। तो भाई आप कह सकते हैं टेलीपोर्टेशन थी, बाबा जी के पास डलोरियन थी, वो बैक टू द फ्यूचर वाली, बाबे ने, या ये भी मार सकते हैं बाबे ने, और कौन कौन से तरीके हो सकते हैं, बाबे ने क्वांटम लेवल पे जाके टेली you know अपने इलेक्ट्रॉन्स ट्रांसफर किए, फिर एटम्स ट्रांसफर किए, फिर वहां पे जाके रीअसेंबल कर लिए at the speed of light, क्योंकि that can move at the speed of light, close to speed of light.
क्या जी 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 बिल्कुल, क्या पता है पुरानी सिविलाइजेशन बहुत एडवांस हो इस सिविलाइजेशन जो जो आज
तो बाबा जी
यार वो हमारे तक नॉलेज क्यों नहीं पहुंचा यार? मैं भी बाबा बनूं, मैं छोड़ूं कि साइंस साइंस।
नहीं तो बीच में नहीं, वो बाबा नहीं, पुरानी सिविलाइजेशन इतनी अमेजिंग थी तो कहाँ पे हमें उनकी कोई कोई टीवी, कोई कंप्यूटर, कोई लैपटॉप।
ਯਾਰ ਉਹ ਉਹ ਢੇਲ ਉਹ ਢੇਲਿਆਂ ਨਾਲ ਉਹ ਹਸਨ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ।
इस इस तरह की चीजें नहीं हो।
ਦੇਣੇ ਆ ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਨਾ वाटर सप्लाई।
देने वो पत्थर से पत्थर से बेचारे पत्थर से बेचारे पिठियाँ साफ करते थे और आप हमें कह रहे हो
नहीं अच्छा अच्छा जी जी।
आप मेरा आप मेरा ख़्याल हिंदू सिविलाइज़ेशन की तरफ चले जाएँ, आपको उधर फिर भी कुछ मिल जाएगा।
अच्छा हारिस भाई, मैं मैं ना इस बच्चे से थोड़ी सी सीरियस बात कर लूँ, वो ये ना कहे कि यार ये हम जाते हैं तो ये पढ़ ही जाते हैं पीछे।
हिंदुओं का कहते हैं।
देखें, मैं इंसान में ना सुपर नेचुरल मानने की ख्वाहिश होती है, मेरे अंदर आज भी है, लेकिन आपने सुपर नेचुरल ढूंढना है ना, आप साइंस में ढूंढें, साइंस में बहुत कुछ है। आप क्वांटम मैकेनिक्स का फिजिक्स का जर्नल खोलें, आपको मजा आएगा, दुनिया वाकई मिस्टीरियस है, सब कुछ है, लेकिन वो आप इन कहानियों में ना ढूंढें। कहानियों में ढूंढना है तो बेटा फिल्में देख लिया करो, आप रिसाले पढ़ लिया करो, ये इन बाबों की कहानियों में कुछ नहीं रखा। आप मेरे ख्याल क्यूरियस हो, इंटेलिजेंट हो, साइंस पढ़ो।
हुँ।
ओके।
चलें।
और एक और बात ये है, मुझे लगता है ये मेरा मेरा अंदाज़ा है कि आप ये जो लंबे बालों वाली सरकार को सुन रहे हैं ना, Sahil Adeem साहब को, ये आपका आपका इस्लाम भी बिगाड़ेंगे, आपकी साइंस भी बिगाड़ेंगे।
क्यास। ओए!
तो अगर आप
उसको एबीसी भी नहीं पता, उसको एबीसी भी नहीं पता क्वांटम मैकेनिक्स की।
तो मेरे मेरी
भाई
अच्छा ये उधर से आई
आपको
ये जो भी मेरे
है कहीं।
बरादराना बरादराना मशवरा है बरादराना मशवरा आप छोटे भाई की तरह बिल्कुल मेरी तो
फैक्ट्स हैं।
चलें।
नहीं आप आप नहीं सेटिस्फाई कर पा रहे हैं मुझे आ, पता नहीं क्यों
रिकंसीडर your काम।
नहीं, कोई बात नहीं कोई
ठीक है आप रादर
नहीं, अच्छा
बात नहीं।
Then
पूछो, पूछो आपको क्या क्या ज़हन में आपसे ना बात करना चाहता हूँ, क्या आपके ज़हन में खलश क्या है पूछे। मैं मैं अब अ, कोई जुगत नहीं, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कोई जुगत नहीं तो भाई से सीरियस बात करते
चलें आप आप करें अच्छा चलें। मैं सुन रहा हूँ।
जी मैंने ये पूछ जी जी मैं ये आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि जो कुरान पाक के अंदर टेलीपोर्टेशन पोर्टल्स ठीक है इस तरह के साइंटिफिक सारे जो कॉन्सेप्ट हैं वो आज साइंस भी उस लेवल पर नहीं पहुंची ठीक है।
ओए हो!
तो हमारा मुझे ये हमारा ये मान है कि कुरान पाक के अंदर तमाम क़यामत तक का जो भी नॉलेज एडवांस तरीन नॉलेज है उसके जो है ना आपको चीज़ें मिलेंगी अगर आप एक्सप्लोर करना ठीक है।
हैं। मैं समझ गया आपका सवाल, मैं समझ गया, मैं समझ गया। अच्छा आपका सवाल,
आप जो आप कह रहे हैं साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से कि सिर्फ साइंस ही ट्रू है इसके अलावा कोई भी चीज़ को हम नहीं देखेंगे ठीक है। और साइंस के अलावा कोई भी चीज़ होगी हम उसे डिसअप्रूव कर देंगे। तो बेसिकली ये मैं कह रहा हूँ और मैं ये कह रहा हूँ कि पुरानी सिविलाइजेशन में भी बहुत हमारे से एडवांस हो जिस तरह पैरामिड्स हैं ठीक है इस तरह सिविलाइजेशन इंडस।
अच्छा ठीक है, मैं बिल्कुल ठीक है, मैं आपका सवाल पूरी गहराई में समझ गया, आप सुने गौर से। अच्छा पहले तो आपने कहा कुरान में टेलीपोर्टेशन का जिक्र है, जिक्र होने से वो चीज़ साबित तो नहीं ना होती। हमें तो कोई एविडेंस चाहिए ना कि कहीं कोई टेलीपोर्टेशन कोई हुई, कोई एविडेंस जो होता है वो देखें, जब इतना एक्स्ट्राऑर्डिनरी रियलिटी से हटके क्लेम किया जाता है ना तो उसकी बहुत ज़्यादा बड़ी एविडेंस चाहिए। एक बंदा है जेम्स रैंडी, वो बुढ़ा होके मर गया है कि मैं चैलेंज करता हूँ, मुझे कोई सुपर नेचुरल फिनोमेना दिखा दे, मैं एक मिलियन डॉलर्स दूंगा। बड़े लोग जो थे ना जादूगर शादूगर, वो आए और उनकी ट्रिक बता देता था। तो आज के दौर में तो ज़्यादा एडवांस। अब आपने कहा कि शायद पुरानी इतनी एडवांस्ड हो, तो भाईजान हम तो जो अभी बाबों का या कुरान जो चौदह सौ साल के जिक्र कर रहे हैं, इनकी हिस्ट्री का तो हमें पता है। चलो इजिप्शियन का मैं चले मैं एक लम्हे के लिए मान भी लूँ कि इजिप्शियन जो थे बहुत ही एडवांस थे, अभी बात तो उनकी नहीं हो रही, बात तो ये हो रही है कि जो कुरान से लेके अब तक जो है हमारे पास पूरी हिस्ट्री पड़ी है, हमारे पास पूरी साइंस की दास्तान पड़ी है, क्या क्या चीज़ें कैसे डिस्कवर हुई। ऐसे टेलीपोर्टेशन का कोई एक बंदा भी टेलीपोर्टेशन कर देना, पूरी दुनिया में थरथली मच जानी थी कि यार ये फलाना बाबा है, वो उड़ के इधर चला जाता था, पूरी दुनिया में भौचाल आ जाना था।
ये आजकल भी अभी कुछ साल पहले तक जब तक ये वीडियो वगैरह नहीं ना आई थी, ये हम वाकई सुनते थे कि फलाना ऐसे कर देता है, फलाना ये कर देता है। जैसे ही वीडियो आई है, अब एविडेंस के टाइम है, अब करके दिखाओ, सब कुछ गायब हो जाता है। तो हमें ना ओपन सोच रखनी चाहिए और क्लेम इतना जब बड़ा हो ना, तो फिर उसकी एविडेंस चाहिए होती है भाईजान। ये हम ऐसा क्यों है कि करंट दौर में जो है वो सारे मोजे गायब हो गए, सारे मोजे पुराने दौर में थे, अब अब टाइम को क्या कोई कहत लग गया, अब ये अब वाले टाइम को, अब वाला टाइम को डिफरेंट है।
ठीक है।
उस वक्त भी ऐसे ही हमारे जैसे इंसान थे, सुबह उठते थे, खाना खाते थे, हमारे ज़हन में आता है बड़े कोई मैजिकल, हम नबी की भी जब पढ़ते हैं ना हिस्ट्री, हमारे ज़हन में आता है पता नहीं कितने कोई मैजिकल उनके इर्द गिर्द नूर था, हम जैसे ही थे, सुबह उठते थे, अब उनकी गौर से पढ़े उनकी एक एक चीज़, हमारी तरह के ही इंसान थे। तो इसलिए अगर मुआवजा दिखाने हैं तो आज भी दिखाइए। और मेरी यहाँ तकरीर खत्म हुई, तो आप बेटा मैं रिक्वेस्ट करूंगा आप साइंस पढ़ें और ये जर्नल्स पढ़ें।
मैं मैं एक छोटी सी
और हारिस भाई कुछ बात करना चाह रहे हैं।
मैं आपको मैं मैं आपको एक छोटी सी इसके ऊपर एक बात यहाँ पे ख़त्म करते हैं कि दुनिया के हर शोबे में बेहतरी आई है, हर शोबे में। मैं भी पाक पंजाबी ने जो बात की है ना कि ये जो चीजें हैं जादू टूनों की, हमें ऐसी ऐसी दास्तानें मिलती थी, वो दास्तानें मॉडर्न दौर में क्या, बल्कि जब लिखत पढ़त का काम ज्यादा हुआ तो जूं जूं साइंटिफिक रेवोल्यूशन आया। एक बड़ा अच्छा मीम बनाया था किसी ने कि पहले आते थे कहानियां सारी उड़ने उड़ने वालों की क्लेम्स आते थे, वो जी एकदम से क्लेम कैमरा आया, एकदम से क्लेम्स नीचे चले गए, और फिर फोटोशॉप आया तो फिर से वो क्लेम्स ऊपर चले गए। तो ये दुनिया के हर मुआशरे, हर शोबे में तरक्की आई है, साइंटिफिक मेथड में तरक्की आई है, हिस्टोरिकल फैक्ट्स को समझने में तरक्की आई है, आर्कियोलॉजी के थ्रू, डेटिंग के थ्रू, जियोलॉजी में, हर मुआशरे कोई भी आप शोबा उठा लें उसके अंदर बेहतरी आई है। सिर्फ एक है शोबा जिसके अंदर बेहतरी अभी तक नहीं आई, वो है ये बाबों की कहानियां, जादू टूनों की कहानियां, परियों की कहानियां। वो पहले भी कहानियां ऐसी थी कि आपको समझ नहीं आती, अभी भी उनके दावे वही हैं। और ये वही लोग हैं जिन्होंने खुद इनकी अपनी देखें, इनके इनका देखें कि क्या इन, इन्होंने क्या कंट्रीब्यूशन किया, कोई कंट्रीब्यूशन नहीं किया सिवाय लोगों को बेवकूफ बनाने के। साइंस ने आपको जहाज दिए हैं, आपको इतनी चीजें दी, आपने पिरामिड्स की एग्जांपल दी, पिरामिड्स एक कंस्ट्रक्शन की एक एक चीज है जो कि नामुमकिन नहीं है। उसके ऊपर सवाल ये होता है कि उन्होंने किस तरह ये चीजें की, और उसके ऊपर वेरियस थ्योरीज हैं, लेकिन वो थ्योरीज जो है वो फिर भी एक्सेप्टेबल है कि within the confines of the natural world. आपने कहा कुरान के अंदर Wormholes है, ये Sahil Adeem की जो बातें हैं मेरे भाई, किसी कुरान के, अच्छा हम तो चलो बीच में आप कहना ना आइडियाज लॉस्ट हो गए होंगे पुराने, तो ये जो इब्न कसीर और अल जलालैन वगैरह वो तो उसी जमाने के लोग थे, वो तो लिख पढ़ रहे थे ना, वो नहीं कह सकते थे कि हाँ भाई ये टेलीपोर्ट ये टेलीपोर्टेशन का जिक्र हो रहा है, यहाँ से लोग उड़ के जी वो एटॉमिक लेवल पे चले जाते हैं और फिर एंट मैन की तरह और फिर उधर से जाके दोबारा रीअसेंबल होके चले जाते हैं। Wormholes हैं जी। ये कुरान के अंदर Wormhole का कोई ज़िक्र नहीं। मैं आपको कोई भी दावा अगर मैं आपको ये कर दूं ना, आज मैं गप छोड़ दूं अपने पीरों कारों के सामने के अभी मैं यहाँ से अभी कदीम तीन हजार कबल मसीह से होके आया हूँ, मैंने देखा है कि वहां पे किस तरह पिरामिड्स बन रहे हैं, मैंने आके गप छोड़ दी है। तो मेरे जो अंधे तकलीद करने वाले हैं वो यही कहेंगे हारिस आजकल के हारिस के पास जी टाइम मशीन आ गई है, और आज से मैं 500 साल पहले चला जाऊं तब लोगों ने कहना वाह जी वाह, ये तो वाकई कोई खुदाई सुपर नेचुरल पावर इसके पास होगी। तो मेरे भाई कुरान की आयत को पढ़ें, उसके अंदर कोई Wormholes का जिक्र नहीं है। <coughs> अगर होता तो जिन जो लोग लिख रहे थे उनके इर्द गिर्द, जो इन तफसीरों को बयान कर रहे थे, उनको कुछ तो इल्म होना था इसका, वो इसका उस तरह इल्म नहीं देते जिस तरह आपको Sahil Adeem आपको बताता। तो इसको सोचिएगा। और जो पाक पंजाबी ने बताया, जितना आप साइंस को पढ़ेंगे ना, ये मार्वल और ये इससे अपनी साइंस ना लें, आप साइंस को पॉपुलर बुक्स हैं उनको पढ़ें, जो साइंसदानों ने लिखी हुई हैं उनको पढ़ेंगे आप, वो आपको ये नहीं बताएंगे कि कुरान के अंदर Wormholes नहीं लिखे हुए। जब आप साइंस के ऊपर जितनी आपकी गिरफ्त मजबूत होती जाएगी ना, वैसे वैसे आपको खुद ये बातें बच्चों की कहानियां लगेंगी, बच्चों की कहानियां। अनफॉर्चुनेटली हमारे क्योंकि बचपन से कान में अजान दे दी जाती है तो वो डॉगमा जो है ना हम उसको छोड़ नहीं पाते। चलें, बहुत शुक्रिया आने का, thank you.
Okay.
हाँ जी फारूक भाई।
अरे मैं बस थोड़ी सी बात करूंगा। मैं सिर्फ इतना कहना चाह रहा हूँ कि मैं आपके हौसले की और बर्दाश्त की और सब्र का मतलब दाद देता हूँ। ये इस किस्म की बेवकूफ़ी की बातें जब लोग करते हैं आके कि साइंस से कुरान निकाल, मतलब कुरान से साइंस निकाल रहे हैं, नहीं लेकिन फिर भी मुझसे मुझसे बर्दाश्त नहीं होती।
नहीं चले ये बच्चे हैं, चलो ये, ये तो बच्चा है बेचारा, नहीं ये तो बच्चा है बेचारा।
बाज़ औक़ात में फिर जो है ना मेरी आवाज़ ऊंची हो जाती है, मेरे जज्बात ज़्यादा हो चले जाते हैं। लेकिन इस किस्म की बेवकूफ़ी मतलब इन्होंने शायद कभी कोई किताब पढ़ी नहीं होगी साइंटिफिक ना, मतलब
नहीं फारूक भाई, हम भी हम भी ऐसी बातें, मैं मैं खुद बाजार बातें मानते रहा हूँ कि साइंस पता नहीं क्या क्या है कुरान
हम भी ऐसे ही थे ना, हम भी तो ऐसे ही थे ना।
नहीं, मैं कभी ऐसा नहीं था, मैं कभी ऐसा नहीं था।
में।
मैं पंद्रह साल की उम्र में, आजकल के दौर में पंद्रह साल के लोग जो हैं वो छोड़ देते हैं सब चीज ना।
नहीं चले हम चले आप नहीं लेकिन ठीक है, लेकिन हम ऐसे तवक्का नहीं ना कर सकते, हम हमें देखना पड़ेगा उसके लेवल पे बच्चे के जाके देखना पड़ेगा उनके। अब देखें कितनी डिसर्विस हो रही है, ये Sahil Adeem जैसे लोग लोगों को भटका रहे हैं, बच्चों को इस तरह की गप्पे मार रहे हैं, Wormholes वगैरह। बंदा इसको छितर मार के पूछे Sahil Adeem से कि ये जो वर्म होल का तुमने नाम नहीं सुना था, ये दस पंद्रह साल पहले तुमने नाम सुन लिया है ये, और मार्वल की फिल्में देख, उसने लिटरली मार्वल की फिल्में देख के उसने कुरान को बना लिया। एक मीम चला था कुछ अर्सा पहले, पांच दस साल पहले, कि किसी मुसलमान ने छोड़ा था कि हम आजकल के लोग ना कॉमिक्स को, बड़े लोग अट्रैक्ट होते हैं कॉमिक्स की तरफ, तो हमने हम इनको कॉमिक्स की जबान में इस्लाम समझाए कि देखें जी एंट मैन की पावर, सॉरी डॉक्टर do little की पावर है जी कि वो जानवरों से बात कर सकता है, तो डॉक्टर do little असल में हजरत सुलेमान हैं जो जानवरों से बात कर सकते हैं। इस तरह की बातें जी हमने उनको उधर से सुपर ये ना लोगों को जोड़-जाड़ के ना सुपरमैन जी वो फरिश्ता है जी फलाना, उस तरह की पावर है उसके पास। तो ये सारी बातें इनको डिससर्विस की जा रही है, हमारे बच्चों के दिमाग खराब किए जा रहे हैं। तो इसलिए हमारे लिए ज़रूरी है कि बच्चों को उनके उसी लेवल पे जाकर उनको बताया जाए और मेरा यही मानना है कि जितनी गिरफ्त इनकी साइंस के ऊपर मजबूत होगी, उतना खुद ये खुद छोड़ेंगे। फिर कहेंगे ਚੱਲ ਭੱਜ ਇੱਥੋਂ ये वर्म होल ਐਡਾ ਤੂੰ आइंस्टाइन ਦਾ ਭਣਵਈਆ।
ये दूसरी बात ये है कि वर्म होल और ये teleportation even in science is just a fiction right now. मतलब कौन से वर्म होल मतलब इवन के ये कुरान से निकाल के साइंस से आगे जाने की कोशिश कर रहे हैं कि इवन के साइंस में भी ये वर्म होल साइंस से भी आगे चले जाते हैं ये तो मतलब हाँ।
हुँ। ये साइंस से भी आगे चले गए। वो म वो वो बरसाती डड्डू ने कहा ना मल्टीवर्स 2018 में साबित हो चुकी है। <laughs> वो सुना क्लिप गुलजार भाई ने लगा फ़ौरन ही वो छोड़ के ना मुँह से गप मार के फ़ौरन ही आगे निकल गया। साबित साबित हो गई।
बिल्कुल।
बहुत जबरदस्त पॉइंट।
<laughs> वो निकल जाते हैं आगे। वही तशरीफ ऊँची ठा ठा फायरिंग करो निकल जाओ आगे।
वो कार्टून नहीं जैसे दौड़ते हैं उनका हेड पीछे ही रह जाता है उस तरह दौड़ते हैं ऐसा पॉइंट मार के।
तो ये बस ऐसे ही है।
लेकिन ये ये बात जो करते हैं कि मुसलमान साइंटिस्ट की ये कंट्रीब्यूशन है ज्यादातर मुसलमान साइंटिस्ट को उन लोगों ने जिंदा जला दिया था मेरा ख्याल से <laughs> मुसलमानों ने तो जो मुसलमान साइंटिस्ट थे पुराने वो ज्यादा मुतज़िला लोग थे या कौन थे वो मोस्ट ऑफ देम
नहीं तो जो तो ज मुतज़िला लोग थे मुतज़
नहीं, लेकिन अगर वो मुसलमान थे भी अगर वो मुसलमान थे भी तो उनका जो साइंस के अंदर काम है उसमें उनका रिलिजन का हाथ नहीं है।
हाँ, फिर
मसला ये है कि अगर आज भी कोई
कोई हाथ नहीं है डेफिनेटली डेफिनेटली
जैसे
मुसलमान अगर कोई करता भी है साइंस में काम तो क्या उसकी वजह उसकी रिलिजियस एफिलिएशन होगी? नहीं। तो ये बड़ा सिंपल सा है।
जैसे मैंने बताया इब्न अल-हैथम बहुत बड़ा साइंसदान था, उसने ब करेक्ट किया ग्रीक्स को, ग्रीक्स ये समझते थे आँखों से रोशनी निकलती है, ऑब्जेक्ट्स पे टक टकराती है, फिर वापस आती है, इस तरह में इमेज बनता है। इब्न अल-हैथम ने कहा नहीं ऑब्जेक्ट लाइट जो है ऑब्जेक्ट्स पे पड़ती है और हमारी आँखों में जाती है, तो उससे हमारी इमेज मेकिंग होती है। अब ठीक है, ये बहुत बड़ी डिस्कवरी थी, रेवोल्यूशनरी थी। ओ भाई ये उसने कहाँ कुरान से कहाँ से उसने ये बात निकाल के की है? अगर आ इस तरह तो फिर अहमदी इस्लाम ठीक हो जाता है क्योंकि अब्दुल सलाम ने हिग्स बोसॉन की डिस्कवरी की स्टीवन वाइनबर्ग के साथ की थी पंजाबी। तो अहमदी मुसलमान ठीक हो गए।
मुझे वो भूल गया सेकंड साइंटिस्ट कौन था।
हाँ, I think Steven Weinberg ही था। तो इसका मतलब
और वो अपनी फेथ को क्रेडिट देता है सर वो अपनी फेथ को क्रेडिट देता है इस डिस्कवरी का भी।
हाँ, हाँ, वो हाँ, सारे हो जाएँ कादियानी फिर।
मान ले फिर कादियानी हो जाए सर।
हाँ, तो वो ये सारी बातें जो है ना, ये अपने मतलब की बातें निकाल के उसको फ़ायदे करते हैं। चलें।
चलें सही है सर चलें ठीक है सर thank you.
बहुत शुक्रिया, thank you. अच्छा जी। मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे PayPal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।